नमस्कार दोस्तों, WP Academy के इस online चैनल में आप सभी का स्वागत है, आज हम बात करने जा रहे हैं लोग से वायोग उद्दकदेश के इस notice के बारे में, जो की बहुत important notice है, अगर आपने PCS Main Examination 2019 दिया है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखें, पूरा देखें, और जिससे आप आपको जरूरी information आपके लिए मैं लेकर आया हूँ, तो चलते हैं, या पहले भी मैं आपके वीडियो में बता चुका हूँ, कि UPSC की साइट को मैं explain कर चुका हूँ, तो फिर इस साइट पे आप जाएंगे, uppsc.up.nic.in पे, आप यहां पे जाएंगे, तो यह main page है, यहां प खुल के आपके सामने आएगा, तो यह notice संख्या मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ, लोग सेवा आयोग की, जो notice संख्या है, वो 82-5E2-2019-20 का है, और यह notice है, दिनांक, 22-April-2020 का, तो यह notice basically बोलता क्या है, क्योंकि इस समय करूना वाइरस की pandemic situation चल रही है हमारे पूरे तो आयोग ने आपके लिए कुछ relaxation दिये है, तो यह relaxation उन candidates के लिए है, जो कि already PCS examination में selected है, तो क्या है, वो मैं आपको basically, क्या important notice है, मैं आपको point voice समझा देता हूँ, easy language में, जिससे आपको समझने में असानी हो, तो यह notice जो है, वो basically PCS examination, main examination 2019 के बारे में है, तो यह notice मुक्यत उन candidates के लिए है, जो कि मुक्ष परिक्षा 2019 में shuffle गोशित हुए थे, और जिन्होंने परिक्षा शुल्ख जमा कर दिया है, या परिक्षा शुल्ख जमा करने है, तो अतरिक मुक्ष परिक्षा अवेधन, यह तुसंबंदित कोई भी कारशेश रह गया है, मतलब जो कोई application आ आयोग की विग्यप्ती संख्या, चीज द्यान से सुनियागा, विग्यप्ती संख्या 81-5E2-2019-20, दिनांग 20 मार्च 2020 के माध्यम से आपको particular exam के related जो document hard copy आपको 26 मार्च तक आयोग में जमा करानी थी, जिनके लिए निर्देश किया गया था आपको जो जो document जमा करवाने के के लिए और फिर उनी कैंड़ेट्स को विग्यप्ती संख्या 78E1-2019-20, दिनांग 25 मार्च 2020 के माध्यम से application लेटर जो आपको 19 अपरेल तक जमा कराने के लिए आपको बोला गया था, तो अब उनके लिए वो date फिर से revise कर दी गई है और वो dates हैं जो सारे कैंड़ेट्स हैं व 15 में 2020 तक कारियाले में भेज सकते हैं, आयोग के कारियाले में भेज सकते हैं, यह date revise कर दी गई है, यह एक बड़ा फैसला है आयोग द्वारा, क्योंकि आप अपने क्योंकि करोना वाइरस या COVID-19 के जो समय पैंड़ेमिक चल रही है, तो इस समय यह सारी relaxation आपको दी गई है तो अगर आपने document नहीं भेजा हैं, तो आप 15 माई 2020 तक यह document भेजने की कोशिश करिए, कि आपकी documents proper पहुंच जाएं और आपका registration हो सकें और आप अपना process को आगे बढ़ा सकें, तो मेरी तरफ से सबको congratulations and all the best, अगर कोई भी आपको और information चाहिए, UPSCIO के related, तो आप please comment section में comment करिए, और हम कोशिश करेंगे कि आपके लिए कुछ अच्छी वीडियोज लाच रहें, thank you So friends, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, तो please हमारे चैनल को like, subscribe और share करना ना भूले, और bell icon पर जरूर क्लिक करें, जिससे आपको regular वीडियोज मिलती रहें, और हम कोशिश करेंगे कि आपके लिए और अच्छी से अच्छी वीडियोज लाचें, thank you so much